नमस्कार, Ranawat Diet में आज स्वागत है आपका। डाइट मानसिक और शारीरिक दोनों प्रकार की आवश्यकता होती है। आज हम आपको बताएंगे कि स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे या कॉलेज में पढ़ने वाले, उनको परीक्षा के दिनों में शारीरिक और मानसिक डाइट की आवश्यकता होती है। अर्थात मेंटल और फिजिकल डाइट दोनों की ज़रूरत होती है। इन अवस्थाओं में एक तनाव, एक घबराहट होने की अवस्था होती है, तो कोशिश होनी चाहिए कि इस समय तनाव न रहे, घबराहट न हो। अक्सर देखा जाता है कि इस समय बच्चे, कुछ लोग एग्ज़ाम सेंटर उनके दूर होते हैं तो सुबह भूखा नहीं रहा जाता, ज़्यादा भोजन करके चले जाते हैं और ज़्यादा भोजन करने के बाद उन्हें आलस आना एक स्वाभाविक है, या कुछ ऐसे भोजन होते हैं जिससे गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हो सकती है। तो कोशिश करें कि आप हल्का भोजन लें और ऐसा भोजन लें जिससे आपको आलस ना आए। इसके लिए आपको हम बताएंगे। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अब हम बता रहे हैं आपको, जैसे सुबह के वक्त अगर आप घर से निकले, दिन में एग्ज़ाम हो, कोशिश कीजिए कि आलू की सब्ज़ी नहीं खाएं, आलू के पराठे नहीं खाएं और बैंगन से बने भोजन सेवन नहीं करें और चने की दाल या चने के दाल के जो उत्पाद हैं उसको सेवन नहीं करें। ये गैस्ट्रिक प्रॉब्लम करता है और गैस होने से स्वाभाविक है मन की एकाग्रता में लोप हो जाता है और जब एकाग्रता ख़त्म हो जाएगी, ध्यान भंग हो जाएगा, तो पढ़ाई में मन नहीं लगेगा और की हुई तैयारी के वक्त आपको भूलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि आपको तनाव हो जाएगा, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हो जाएगी। एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। गैस होगी, तनाव होगा, तनाव में गैस और निरंतर बढ़ेगी, अर्थात आपका पेपर ख़राब होने की संभावना बढ़ जाती है। कोशिश कीजिए हल्का नाश्ता लीजिए, दलिया लीजिए, सबसे बेस्ट है, पचने में बढ़िया है। और दलिए के साथ में अगर आपको सूटेबल होता है दूध या दही जैसा, वो आप उसके साथ सेवन कीजिए। और अगर आप शहरी हैं, वहाँ स्थितियाँ ये नहीं अनुकूल होती है, तो आप उस स्थान पे हल्के बिस्किट ले सकते हैं जो कम मात्रा में लिए जाए, हो सके पॉकेट में साथ ले जाए और परीक्षा के बाद खाएं।
पहले आपके पास में कई बार क्या होता है कि आजकल देखा जाए तो जंक फ़ूड के कारण मोटापा बढ़ रहा है, पैसों की छूट है, भरपूर खा लेते हैं, फिर परेशानी कि उन्हें तो पढ़ना होता नहीं है, पर्याप्त पैसा होता है उनके पास में, ये मानसिकता होती है। पर जिन लोगों को पढ़ना है वो कोशिश करें कि अपना ध्यान सिर्फ पढ़ाई पे दें। कांस्टेंट एरर अर्थात लगातार त्रुटि होने के कारण एक बार ये भी होता है कि बच्चे को डराया धमकाया जाता है। इन अवस्थाओं में बच्चा हमेशा डरता हुआ रहता है, तो परीक्षा में भी एक भय होता है, गणित के पेपर के प्रति हो या अंग्रेजी के पेपर के प्रति हो। तो कोशिश होनी चाहिए कि कि इन भय से मुक्त रहें, जो होना है सो हो जाएगा। बाकी एक ही लक्ष्य होना चाहिए कि पेपर मुझे बढ़िया देना है, और जब ये भावना हो जाएगी बढ़िया पेपर देने की, तो निश्चित है आपको शत प्रतिशत सफलता मिलेगी। अगर आपको कोई समस्या परेशानी आती है तो आप टिप्पणी कीजिए, हम टिप्पणी का जवाब देंगे। और आपको इस प्रकार की जो कोई नई आवश्यकताएं होती है तो आप हमें बताइए, हम आपकी आवश्यकताओं को ध्यान में रख के नए वीडियो देंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।